kingfisher airlines के vijay mallya से तो आप वाकिफ ही हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि kingfisher airlines का दिवालिया निकलने के बाद ऐसा कहा जाता है कि vijay mallya ने बैंकों का पैसा ना वापस करने के चलते काफी समय से यूनाइटेड किंगडम में पनाह ले ली, जिसके चलते आज भी हिंदुस्तान उनके extradition प्रोसेस की कोशिश कर रहा है ताकि उन्हें भारत वापस लाया जा सके और बैंकों का पैसा वापस ना देने के चलते कानून के कटघरे में खड़ा किया जा सके। ऐसे में हाल ही में खबरों के हवाले से यह खबर आ रही है कि spicejet नाम की airlines में चल रहा लॉस और बढ़ गया है, जिसके चलते वाइडनिंग ऑफ लॉस रिपोर्ट किया गया है to rupees eight thirty eight crore for this July and September, जो कि खबरों के आकलन से काफी अलार्मिंग दिख रहा है। और अगर कारण पूछे तो इसका कारण बताया जा रहा है हाई fuel prices और इंटरनेशनल बाजार में रुपी की घटती कीमत। और आगे हम आपको यह भी बता दें कि खबरों के हवाले से यह भी बताया जा रहा है कि spicejet के सीएमडी अजय सिंह का कहना है कि एयरलाइन सेक्टर काफी समय से कॉस्ट में बढ़ते चैलेंजेस देख रहा है। ऐसे में वही दो मुद्दे मेन बताए जा रहे हैं, जो कि एक turbine fuel कॉस्ट और दूसरा घटती रुपी की वैल्यू, जो कि एयरलाइन इंडस्ट्री में मचा रहे हैं उथल-पुथल। अब ऐसे में क्या आने वाले समय में इस उथल-पुथल का भार पड़ेगा आम जनता पे? क्या आगे जाकर नहीं देखने को मिलेंगी हमें लो कॉस्ट airlines, जो कि एक बड़ा सवाल है। ये थी द ट्रू हंट चैनल की रिपोर्ट और ऐसी खबरें देखने के लिए जुड़े रहिए द ट्रू हंट से।